जी आएनों प्यारे विद्यारतियों पंजाब स्टेट एड्यूकेशन बोर्ड दी नाइन्थ क्लास दी अंग्रेजी दी किताब इंग्लिश मेन कोर्स बुक उजदा लेसन नंबर टू प्लांट्स आल्सो ब्रीद एंड फील इस लेसन दी आखरी एक्सराइज ग्रेमर एक्स सुनना है ते जड़े आंसरस ने उन्हों अपनी कॉपी विच नोट्बूक विच नोट डाउन कर लेना है ते ताजा ताजा रिवाइज करके फिर अधा अभियास जुरूर अपने आप करना है ठीके ते इसी चैनल दे उत्ते नाइंथ लास दी मैथ दी प्लेलिस्टेज ज सारे स्वाल हल करके पादेते गेने फिर नाइंथ मैथ नोट से जड़े विच गणित दे मैथ दे से दांता नो समझाया गया है एए वीडियो देखन तो बात उनों स्वाल करने ते समझने वोड़े सौखे हो जनगे ते एक प्लेलिस्ट वोरे नाइंथ साइंस जड़े वि नोट स्विच बनाके समझाया गया है ते वोदी जड़ी कोश्चन से गेने वोदी आंसर्स पेश किते गेने ते जड़ी चैप्टर दे एंड विच एक्ससाइजे वो भी हल करके पाईया जा रही है हम सो तुसी ओना दा बेनिफिट भी ले सक दियो चैनलों सब्स्राइब क इतैलिक्स दा मुर्लब टेड़्डे करके लिखे है फिखो जिदा एससे अगेने, है ए साउंड, साउंड, राउंड ए टेड़डे करके लिखे लिखे है यह ते पाननूं जिड़े जिले लिखे वए शबद कोई ते इन जुछ जान दा है इन इतैलिक्स, इट इस रिटन इटेलिक्स ठीक है, आर अड्जेक्टिव्स और नाउंस, केंदे जड़े शबद इटेलिक्स विच लिखे वे ने, ते सो की वो शबद की अड्जेक्टिव है गेने, जेनू सी के निया विशेशन, ते यहां नाउं ने गेने, जेनू क्या जानदा है नाउं, उन बच्चों है बड़ा ही इंट्रस्टिंग सेक्शन है गया, इस तरहां ते बड़े सारे शबद मिलनगे तो अंग्रेजी वीच भी होंदा है, ते अपनी पुझाब वीच भी होंदा है, कि एक शबद जड़ा है, उन नाउं ते तो और ते भी वरतिया जा सकता है, ते उसी शबद नो तो नो पता होना चीद है, अड्जेक्टिव की होंदा है, अड्जेक्टिव is a word that qualifies a noun, पी जो नाउं बारे जानकारी दवे की है, नाउं कितना दा नाउं है गया, जिवा मैं कमा की रोड, सडख, उन सडख की है, नाउं है गया, ते जे मैं कमा नेरो सडख, मलगी पीडी स सडख, सो पीडी या नेरो की हो गया, एड्जेक्टिव हो गया, जे मैं कमा ब्रॉड रोड, ते ब्रॉड की हो गया, एड्जेक्टिव हो गया, पी सडखते हैगी पर चौडी सडख हैगी, तो चौडी या ब्रॉड हो गया, विशेशन, ठीके, जा मैं कमा ब्रोकन रोड, पिठ पुट्टि हुई सदगा गिए। ब्रोकर इधे की हो गया, भूकन अडज्यक्टिव हो गया। ठीके, उना देखो, she possesses a sound health. पुजेस मैने उन्दा बच्चयो, अधे बारे मल्कीत है ऑन्नों दरस होंदा है. She possesses a sound health. अर थाद उन्दे कोड सेथ है किये। ते sound उस से तदा की हो गया, adjective हो गया, इस करके word sound दा मतलब है adjective, मलगी है sound adjective है, मतलब नहीं है का, इते sound दा मतलब है चंगी पली, वदिया, ठीक ठाक, राजी खुशी, जिदा मैं कमा, I am in sound health, मैं बहुत वदिया सेथ, विच हैगा हाँ, इस विले भी मेरी सेथ बहुत वदिया है, ठीक है, ते एक sound दा मतलब है अवाज, ते sound मैंने अवाज, ठीक है, तो उन्हें इतने की sound किया गया, इतने low adjective है ते sound किया और नहीं हो गया, आवाज इतने नहीं हो ना आ गया, ठीक है, सो ये बच्चे संटेंसेज नो, वसाद है कई विद्यार्थिया नो एकल पहली नजरे ना समझावे, सो जड़ी गल्ला में तो नो बोलगे दासरेयां, उन्हें उन्हें पड़े ते आंदेलाल सुनो, ते बेशक नाल देलाल तो उसी नोर्स बनाई जाओ, ठीक है, उन्दे पहला ही बरे गल हो रही है, गोल गेंद, गोल टॉफी, गोल चॉकलेट, गोल संत्रा, गोल की हो गया, एडजेक्टिव हो गया इते, तो इस बाल इस राउंड इन शेप, ए गेंद अकार विच गोला कार है, तो ए हो गया एडजेक्टिव, क्योंकि ए जड़ा राउंशब आई बॉल जड़ी नाउने, वोदे वारे जानकरी दे रहा है, कि ए गेंदते हैं, पर आई गेंद, गोला कारे रहा है, तो आई फिनिस्ट माई फोर्थ राउंड, फोर्थ मैंने चौथा, राउंड मैंने गेड़ा, अउनली हाफ हा मिनट अगो, मैं सिरफ अद्दा मिनट पहले अपना चौथा गेड़ा पुरा कीता, जिदा मैं कोई सैर कर रहे हैं, या मैं कोई दोड़ला आ रहे हैं, या मैं साइकलिंग कर रहे हैं, सो मैं किसे नों कहा रहे हैं कि I finished my fourth round, only half a minute है वो, मैं सिरफ अद्दा मिनट पहले अपना चौथा गेड़ा, सो इते गेड़ा इस फास्ट, उन कलर कीए, नों, पर किदा दा रंगे, पका रंगे, सो फास्ट ही हो गया, अड्जेक्टिव, दिस कलर इस फास्ट, अर्थाथ ए रंग बड़ा पका है, रंगते है, मैं कि नों रंग हो गया, ते फास्ट हो गया, अड्जेक्टिव, फिर I observe a fast every Monday, to observe a fast दा म मतलब हो गया, नाउन, अमली, sorry, ये थे fast जड़ा, मतलब हो गया, वर्त, ते वो गया नाउन, ते ये थे fast दा मतलब हो गया, पका, वो गया, अड्जेक्टिव, फिर आगे बच्चेयो, शबद हो गया, लाइट, ते लाइट, उन जिले light अड्जेक्टिव चे, एदा मतलब होंता है, हलका भी होंता है, ते एदा मतलब हो गया, एदा मतलब हो गया, लट्टु हो गया, बलब हो गया, टूब लाइट हो गई, थेक है ओगै नाउन, So she is wearing a very light dress उनने बड़े हलके रंग दी फिके रंग दी लाइट रंग दी अपनी पुशाग पाई हुई है So dress हो गया noun ते इस noun नो qualify कर रहा है शबद light जे होगा है adjective मलगी उनने dress ते पाई है पर किदर ही dress है? light dress है Please switch on the light इते light दा मतला होगे lamp, tube light ये भलब होगे ठीके एँ होगे noun और पूर पूर एक पूर जेले बचेश दी पूर जालता है एक वास्ते नी बड़े जेले असी पूर नो नौन दे तो और ते वरता दे है ते असी एक वड़ी ग्रीब जड़े लोग ने ग्रीब जनता है, वो दे वास्ते करने है कदी भी असी पूर वर्ड जड़ा है नौन दे तोर पे एक बंदेली नी बड़ता दे ठीके फिर जी कहूंगे he is a poor man, फिर poor adjective होग देगा पर जो दो असी कहने दी पूर एदा मतलब किया गया असी एक वड़े ग्रुप दी मलकी वड़ी जनता दी वड़ी अपनी अवादी दी गल कर दे पे याँ जिते बहुत सरी ग्रीपी है तांसी किने थे पूर ते होगे noun, एक किसम दे collective noun है ठीके जनूसी कहा दिने है इकठ वाचक noun, ठीके पूर एड़ेक्टिव जजमनी की उन्दा है बच्यों जज ते एक जड़ा बंदा है ना हुँद जड़ा जजमन्न दिन्दा है, इनसाफ कर दा है ये काम तरट ऐसी किने है पर जज करना पर जज करना जड़ा बंदा किसी गुन दोशनू पर्ख लवे सो इते जज़ दा मलके पार्खू ते पूर पूर जज़ में अगया भी माड़ा पार्खू पी तू जले किसे दे बारे कोई फैसला कर दा हैं पी तू इस गर नों जज़ नहीं कर पना तू तु तरी पर्ख नी वदिया नहीं आगी सो इस पूर जज़ आफ पीपल अर्थाद लोग उन्हों तो ख़दे लिने ने लोग उन्हों मलकी चीटिंग कर लें ने ते ही ज़ज पता नहीं लग पांदा ही ज़ज मलकी ओधी जजमेंट है ओधी परख हैगी है ओ इन्ही वदिया नहीं पूर हैगी माड़ी है मलकी कहलो की ने में पद्दर दिये वचे नहीं स्यान अपनी हागी तो इस पूर जज़ आफ पीपल सो एह पूर वर्ड इत्थाग है अडजेक्टिव फिके दे डूनोट लाफ एड दी पूर एंड दी नीडी नीडी मैंने लोडवंद दी नीडी एवी गुरूप चे अग पाक ना उड़ाओ या तगरीब मां थे लोडवंदा थे ना हसो ठीक है तो बच्यों एह जड़े पंच संटेंस पंच दूनी दस संटेंस ने नाउन अडजेक्टिव बड़े ही रोचक ने बड़े ही कीमती ने सो इननों तुसी नोट ड़न करके ना ता बार बार अभास कर संटेंस नों करना है ननों संटेंस नों होली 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 शेज़ेश्यक बोल के पढ़ो की अंग्रिजी उपड़ी बुलिय ठीक है न इसकारे है यह तवी पहली वार दूजी वार नहीं समझा नहीं इस गल तो कबार नहीं नों पढ़ो बार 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 पढ़ो जिले बार बार पढ़ोगे तोड़े दिमाज कल बैठ जाएगी ठीक है जे कोई समस्य आ दिये तुसी मैंनू अपना पाओ ते मैं कुछ जे तुनू इंट्रस्ट है दिविज ते मैं होर संटेंस होर इदा दे शबद कड के जड़े की इको जबद ने ते नाउन ते तौरती परती अंदेने ते अड्यक्टिव तोरती परती अंदेने मैं टोडेली होर उदारन के पेश कर सकना ठीक है और पढ़ जड़ों जगदीशंदर पोसके देने पे जड़ों ताइं उन अनलेस दम अले जड़ों ताइं एक खुशी जड़ी है सारे यहां ली हासिल नहीं कीती जा सागदी तदो ताइं जड़ी ए खुशी एक सिंगल बंदे ली हो कोई माइने नी रख दी एक बंदा ही तरकी करी जा वे एक बंदा ही सारा कुछ प्राप्त कर लए ते बाकी रुल्दे फिर्दे होन ते के लिए ओ जड़ी तरकी हो ताओ कोई फैदा नी यहां तो इनने के इदने इन दिस केस तू संटेंसे है बिन कमबाइइड देर कुड़ी नो हैपिनेस फॉर सिंगल परसन एक संटें संटेंसे है बिन कमबाइड विदी हल पव कंजंग्शन अनलेस सो पंजाबी जसी के निया योजक शबद ते एनूं इंगलिश विच के निया कंजंग्शन जो दो संटेंसे नो दो वाका नो आपस जोड़के एक संटेंस मुना दे के ने नाव फिलें दी ब्लैंक्स पाहिए यह विन अनलेस दा मनलेगा जड़ो ताइं जड़ो तक वाइल मैंने जिस वेले आल्दो मैंने पाहिए हालांके वन मैंने जड़ों थोड़ा बहुत अर्थाना फरक पिंदा है जड़ों से संटेंस मुनाने सानूं जाला समझाएगा आओ दिखिए उन्हें संटेंस दिखते ने ते इना विच ऐसी शवद पर ने तो मैं पर देते ने ते उन्हों अन्डरलाइन कर देता है फिले इन्दी विलेंस मुन मैं तो अन्हों दे अर्थ दसांगा वी कैनोट गेट आफ दी बस दा मतलगे बासतों थले उत्तरना वी कैनोट गेट आफ दी बस असी बासतों थले नहीं उत्तर सक दे इट स्लोज डाउन ए हॉली हुंदी है ते अन्लेस इट स्लोज डाउन जदों ताई है हॉली हुंदी है केंदे जदों ताइं अन्लेस तब बल जदों तक हाली नहीं हुंदी असी बास तो थल्ले नहीं उत्तर सकते ठीक है फिर आगया मेक हे वाइल दी संशाइन्स दी संशाइन्स मलगी तुप निकली होई ये सूरज चमक रहा है मेक हे हे नू बनाओं हे गी उन्दा बच्यों हे उन्दा बच्यों सुक्के पठे जिदा मलगी चरी हो गई बाजरा हो गया वो दे टांडेया नू असी कठे करके सुक अधे रने ने तो तुदी जड़ी है सुक्का जड़ा है कम अंद ते वन्दा ने मेक हे वाइल दी सन्शाइन्स वाइल बने जिस वेले तोपनिकली हुई है जिस वेले सूरज चमक रहा है की खरो वेकहे उन्दा बच्यों हे इक कहावत भी अंग्रीजी ती मतलब कि याग ह कि आलसी ना बनो पी स्याने बनो उन जिले तोप निकली है फेते हे बन जाएगी फेते सुके पठे बन जाणगे पर जे मी आ गया ते फे नहीं बन सकते एक की समझान दी कोशिश करने में खे वाइल दा संशाइन सा मतलब ऐ हो गया कि वेले सिर जदो मौका है कम करन दा उस वे कर लो अर्थात मौके नूँ हथो ना जान दो जेड़ा कम जिस वेले करना चाहिए उस वेले करो उचिदा जड़े बंदे बरसातां तो पहले अपने कोठे ने कोठे लिंदेने जदो मौसम ठीक हुंदा है आलसी नहीं हुंदे हाना काम नोगे नहीं पांदे ओ फे बरसाता आजन तो नहीं कोठे नी चुन दे ती और आमना सुन देने ते जड़े आलसी ने वाचारे की करते हैं जो लोगोठा चुन दा कई बाल टी तरक कर दे तरक कर दे राक उननों रादू नहीं तिप टिप कर दा सो मेक हे वाइल था संशाइन जा मतलब बच्चे वे कि जदो करन दा वदिया उस वेले तुकवां ओकम तो नूं कर लेना चाहिए मौक तेनूं अथों नहीं जान देना चाहिए था तो नू पता है कि वह चरी यह बाजरा पे और गिल्ला यह ताज है और रस ना परया पे तो मैंनों सुका चाहिए था तो अपनिकली फटा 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 और को टीवी देख रहे हैं या और गपा मार रहे हैं वो कम चड़के उनूं सुका लेना चाहिए था ते उनूं त्यार करके रख लेना चाहिए इनूं के दिन में खे वाइल दी सन शाइन्स ठीक है माइस मैंने चूहे माउस मैंने उन दा चूहा M-O-U-S-C मैंने चूहा त ते माइस हागया चूहे दा बहु बचन केने माइस विल प्ले चूहे मौजा करणगे चूहे नच्चे टपणगे चूहे नच्चन कुदणगे वन जदों धी कैट इस वे जदों बिल्ली के ते परे है गी यह अर्था त जदों कोई खत्रा नहीं एगा जदों सेड़ते स्टूदेंट्स विल मेक नॉइज वेंडी टीचर इस वे जदों उस्ताद टीचर अध्यापक परे हुंदा है तो दों विद्यार्थी रोड़ा पहुंदेने सो माइस विल प्ले वेंडी कैट इस अवे जदों बिल्ली गई हुई है कि ते परे है तो दों चुहे उच्छल गूद कर देने नच्रे टप देने खेड देने कि यह जदों बच्छों इदा दो विरोड़ी विचार होण मन की असी उन्हों सद्धा दित्ता सी ते उन्हों सद्धे ते आना चाहिए ता सी पर वो नहीं आया तद असी शवद वर्दते हैं एवड़ा आल दो यह दा मतले पामे हालांके So he didn't come to the party although we invited him केंदे वो पार्टी ते नहीं आया पामे असी उन्हों सद्धा दित्ता सी ठीके उन्हों दे खोई थे भी आ गया होई फे असी है शवद वर्दते हैं आल दो देखो बचे बड़ी है महत्तपुर्ण और है प्रैक्टिकल अंग्रीजी दी गल्दाने है गल्दानों बड़े त्याना सुनो देखो समझो ते नोट डाउन कर लो ते ना दा विहास करो सु आल्दो ही वग्डार्ड हालांके उन्हें मैनत किती पामें उन्हें मैनत किती ऑर्थात पर वो काव जाब ना हो सक्या वो सफल ना हो सक्या यू कैनोट सक्षीड तुसी सफल नहीं हो सगदे unless जदो ताईं तुसी नहीं you work hard जदो ताईं तुसी मैनत नहीं कर दे so unless दा मतलब हो जदो ताईं तो अगए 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 जागे fit करांगे जदो ताईं नहीं ठीके न? जिदा इत्हे सी unless it slows down जदो ताईं ए हॉली नहीं हुं दी बस होली नहीं होंदी, you cannot succeed, तुसी सफल नहीं हो सकदे, unless you work hard, जदों ताइं तुसी मैनत नहीं कर दे, ठीक है, फिरकें दे स्ट्राइक, सट मारो, थोड़ी देनाड, when the iron is hot, जदों लोहा गरम होए, तदों सट मारो, उन्दस्यों बच्चों, ऐ भी पता कि ये, जड़ी है, बड़ी नहीं कहावत, make, hey, why the sunshines, ऐ औरना राल्दी मिलती है, अर्थात जदों लोहा गरम होए, उदों सट मारो, अर्थात जदों मौका मिले, उस मौके नू हत्थों ना जान दवो, उस मौके नू फड़ लवो, नौकरी दा मौका आ रहा है, या कोई होर गल आ रही है, किते भी कोई बिजनस करन दा मौका मिल रहा है, कोई नौकरी दा मौका मिल रहा है, कोई कम करन दा मौका मिल रहा है, कोई चंगी आदत अपनान दा मौका मिल रहा है, किते समागम ते जाके कोई चंगी गल लेक्चर सुनन दा मौका मिल रहा है, वधिया कोई भी जड़ जड तरक्षी आफ लेकर जाएगी चंगे पासे लेकर जाएगी सो मुख्यन फथोना गवाओ असी जान दें लोहार जिल्डे यह बच्छो संद बनाना है की करदा है वह पठ्थी वीच लोहे नो तपान दा ते फिर लोहे देना सट मार जबा जाएगा जयो लोहा ठंडा हो उस वेले तुसी वोदे ते अमल करो, वो सही कदम जो चुकन वड़ा है, वो कदम चुको, So, strike when the iron is hot, अर्थात सट मरो, when, जदों, the iron is hot, जदों लोहा तप रहा है, गरम है, फिरके दे, the boat will sink, बेडी, sink मैंने डुबना, the boat will sink, बेडी डुब जाएगी, ते वोही bail-out, bail-out दा मतलब है, बच्चो, बेडी विच्चो, पानी नूँ बार कड़ना, कि वर की उन्दा है, मालो, कोई चरी पैदा होगी, बेडी विच, कोई छेक हो गया, ते समंदर दा पानी, नदी दा पानी यह चाना शुरू हो जोन रहा है, ति फिर की उन्दा है एक वड़ी जी कर्षी होंदी है, मन जेदा पतिली होंदी है, बहुत देविच क्यों में मर्चेंडे विच कम कीता है, ते यह सारी कम कर देजिए, डरलिंग कर देजिए, अपनी प्रैक्टिस कर देजिए, जहाद द पानी परके फिसी सुमंदर्च सिट्टी रहा थांकि किष्टी डुबना जावे उन्हों इस किर्या नू के देने बेल आउट तू बेल आउट दा मतलग है बेडी चौं पानी नू बार कटके सुटना केंदे दी बोट विल सिंक बेडी डुब जाएगी अनलेस वी बेल बेडी दे विच जड़ा पानी किते आगया है नदी या समंदर दा यहां तो मी पर पानी कठा हो गया है तो उन्हों पानी नू फिर बार सुटना उस किर्या नू किया जानता है घ्रीजिच टू बेल आउट ठीके आउगे चलिए अभी बड़ा बच्च यो अगे अच्छा नौह और दस आगया फिर थर्ड पारते हैं उन्हों आगया आल्दो दी सन्वास शाइनिंग उन्हों देखो आल्दो आगया इत्थे वी विरुद्धी गल ऒएगी दी सन्वास शाइनिंग अर्थार शूरज चड़ेया होया सी तू पनिकली होई सी सूरज चमक रएगया ज वाल दो हालांके पावे दी सन वाज शाइनिंग तो बड़ी जवर्दस्त सी मनी सूरज पूरी जलावीच चमक रहा सी इट वाजन्ट वेरी वाम पर फेवी कोई बहुत ही गर्मी नहीं सी ठीक है ना फिर अगया दी किड्नैपर्स किड्नैपर उन्दे बड़े अगवा का अगवा करन वाड़ा ते किड्नैपर्स हो गया ओधा अगवा कार दा बवचन के नहीं दी किड्नैपर्स टोल्ड हिम अगवा कारा ने उन्वा किया that he would be killed उन्वार दित्ता जाएगा unless he co-oporated उन्ना नखिने प्रच्चा अपाड़नु फोन करसा अनु पहें जास गोपरेट उन्हे करनीं नहीं को औरने किलना वयकाराण। कि उन्हों मार दिता जाएगा अलेस ही को ओपरेटिड जे उन्हें उना देनाड से होग ना कीता उन्हें बच्छे तीसरा पार्ट बड़ा इंपॉर्टन बड़ा रोच्छा के वी देखो और चि बढ़ियां गलतियां वड़ी वड़ी क्लासाने बच्छे की कर देने तुसी बड़े ते आना सुने हो फिल इंदी ब्लैंक्स विदी फॉलिंग डिटर्मीनर्स डिटर्मीनर्स बच्छे ओ जो किसी नाउन नों मॉडिफाई कर दाए पिया नाउन दी क्वांटिटी दिवारे दासते है पिया नाउन जड़ा है गया थोड़ा है ज्यादा है गया उनके दी जा सकती ठीक है जिले उनके एक्जम्पल देखांगे तो अनों आपी समझ आ जाएगा उन बच्चों जिते फ्यू है फ्यू दा मतलब है बोग थोड़ा नाम मात्तर या तुसी ब्रेकट चे लिख लो पंजाब बीच फ्यू दा मतलब है नाम मात्तर ते ए फ्यू दा मत है तो अनों गलक लिख रहा जाएगी ठीक है लिटल दा मतलब यह हो नाम मात्तर बहुत थोड़ा है ए लिटल कुझ ते दी लिटल वो जिड़ा थोड़ा सी उस सारे दा सारा ठीक है अब देखिए आशा सेड़ आशा ने क्या देर इस लिटल मिलक एट हों वी कारविच बह नाम मात्र दुद दे लिटल मिलक देखो नाम मात्र दुद बहुत थोड़ा है ठीक है नाम मात्र बहुत थोड़ा है तो आई कैनोट मेट टी फर यू इसले मैं तेरे लिटल नहीं बना सकती है ठीक है ना गल बन दिया देखो लिटल मिलक बहुत थोड़ा नाम मात्र शीला सेड़ शीला ने क्या वो शीला ना गल कर दी पी आशा that she had a little milk वोद एकोल कुछ दुद है a little जादा वो तो जादा है वनकी little little तो a little वोद दुको कुछ दुद है गया या है गया थोड़ा या a little milk in her kitchen वोदी रिसोई विच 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 जे देनाड they could make tea for both of them जे देनाड दोना जोगी चा बन जाएगी ठीक है फिकेंदी when she went to her kitchen ते जदो शीला अपनी विच विच गई she saw उनने देखिया that her son की ओदे मुंडे ने had drunk पी चुका सी the little milk she had वो सारे दा सारा जड़ा दुद अदुकोल सी उनने पी लिया सी so the little के दा बच्चो दी लिटल के दे वाल इशारा करदा है वो ए लिटल वाल ओ जड़ा ए लिटल प्यासी ना इत्ते वन गई दी लिटल जड़ा जिकर उनने इत्ते कीता सी कि मेरको कुछ दुद प्याया ओ मैं जाननी आते साथे दोनाली चाव बन जाएगी ते जिले आई जा देखिवादी पुत्तर ने वो सारा दुद पी लिया सी ओड़ा ठीके ए गल्दा क्या रखना है दी लिटल लिटल ते ए लिटल उनन जाना आकड़ा ए बच्चे वड़ा मिलक आएगए एक डानाउन अगया अनकांटेबल नाउन एदी गंती नहीं किती जा सब्सक्राइब असी दोदनू एक दो तैन नहीं करते है असी दूदनू माप दे हाँ अना एक लीटर दो लीटर दोद्दी गंती नहीं दिघान दी इसी तरह घंड वास्ते है लिटल शुगर अ लिटल शुगर दी लिटल शुगर ठीक है तो इस तरह गल्द ख्यार रखना है पून आगया बच्चे ओ फ्यू काउंटेवल नाउन वास्ते दी टीचर नोटिस्ट टीचर ने घौर कीता टीचर ने देख याँ फूर इन अरजुन्स असाइनमेंट वो थोडिया इन गल्तिया देखिया अ कुछ अफ्यू नीएगा अफ्यू जैंनै कुछ गल्तिया देखिया इन because Arjun usually Arjun आम तो औरते made few mistakes Arjun आम तो औरते बहुत थोड़ियां गलतियां करदा सी क्योंकि देखो आफ यू जा रहा है ना हैरान ते ताहीं होया पि जड़ा Arjun ने आम तो औरते नाम मत्र गलतियां करदा सी पर उनने देखिया आप देखो आफ यूजवा जादा है जो नाम मत्र ही उनी यह फिर टीचर ने हरान नहीं होकर नाम मत्र तो जादा सी कुछ गलतियां सी इसकार करके टीचर बड़ा हरान होया पि जाटेगे टीचर ने की किता दी टीचर करेक्टेड टीचर ने उननों दुरुस्त करता सही करता, के ननों दी फ्यू, वो सारियां नी सारिया जेडियां आफ यू सिखियां वो केडियां बनगे दी फ्यू mistakes, he had made जेडियां अरजुन ने कीतियां सी वो सारियां गलतियां उनने ठी करतियां देखो, ऐसी न, दी लिटल मिल्क she had किते किया गया, दी फ्यू he had made उनना जिकर आगे न, सो जिते दी आएगा बच्चों, वो दे ना लिए दा लिंक जुड़िया होएगा, दी फ्यू दी लिटल, एदा मतलब पिछली जड़ी गल चल दी पही है जेदे बारे एए लिटल या एए फ्यू कीता गया है वो खीरत आगे जदो ओचीज दा जिकर आ रहा हुए फ्यो बन जन्द है, दी फ्यू या दी लिटल एभी बच्चों, मैं कवाँगा कि जेए तो नो पहली नज़रे समझ नहीं आंदा, ते कोई गल नहीं बच्चे हो जदो असी स्टूडेंट सीगे सान्द हुए है, मुश्किल आंदी सी इस करके तुसी कब रहना नहीं जदे में तन दस्य है, जदो तुसी बार बर पढ़ोगे दो दिन देज़ गैप देडो, फिर तीज़े दीन फड़ो एन्हों अपनी, मैंनी, तीज़े दिन फिर पढ़ो एन्हों अपनी नोट्बूक फिछ लिख लोगो नोट डाउन कर लो, कॉपी कर लो फिर अपते बाद फर eaucार पढ़ो फिर दस दन बद पढ़ो कोशिश करो ते उन्हों वो दिनाल जोड़न दी कोशिश करो वो दिनाल तो अन्हों जड़ा एदा कुंसेप्ट आगा है और सारा समझ आदेगा सो प्यारे विद्यार्थियो ऐसी टोड़ी ग्रैमर एक्सराइजेज ते एदे नाली साट्डा जड़ा एं लेसने लेसन नुबर टू अधिस मापत हुंदा है अगली वीडियो भी स्टोड़ा अगला लेसन लेके आमांगे तद तक ली गुडबाई वड़ा सारे आंदा प्रका थेंक य। वरी मुच।